नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Swot World में। तो आज हम डिस्कस करेंगे एग्लोमरेशन इकोनॉमीज़। आसानी से समझने के लिए हम एग्लोमरेशन इकोनॉमीज़ को छः पार्ट में डिवाइड करते हैं। सबसे पहले what is agglomeration, agglomeration होता क्या है। सेकंड, एग्लोमरेशन का इकोनॉमी में क्या रोल है या क्या मतलब होता है। थर्ड, एग्लोमरेशन इकोनॉमीज़ क्या होती है। फोर्थ, एग्लोमरेशन क्यों होता है, क्या कारण है। फिफ्थ में हम पढ़ेंगे कि एग्लोमरेशन इकोनॉमीज़ कितने टाइप की होती है। एंड सिक्स्थ में advantage and disadvantages of agglomeration. So दोस्तों, पहले हम पढ़ते हैं एग्लोमरेशन। एग्लोमरेशन होता क्या है। एग्लोमरेशन वर्ड मोस्टली हर फील्ड में यूज़ होता है, like geography, chemistry, physics and economy. तो किसी भी फील्ड में एग्लोमरेशन का मतलब होता है जमावड़ा, या you can say the increase the size of things, matter, कुछ भी चीज़ें उनके साइज को बढ़ाना, और मास कलेक्शन ऑफ थिंग्स, यानी बहुत सारी चीज़ों का समूह। तो जैसे हम केमिस्ट्री की बात करें तो केमिस्ट्री में एग्लोमरेशन का मतलब होता है किसी पर्टिकुलर चीज़ का साइज़ या उसका डाया बढ़ाना। फिजिक्स में बात करें तो फिजिक्स में किसी सॉलिड को चीज़ों से मिला के उसके साइज को बढ़ाना। In the same case economics में भी, इकोनॉमीज में भी एग्लोमरेशन में क्या होता है, the mass collection of things, that means mass collection of industries. So next है एग्लोमरेशन इकोनॉमीज में एग्लोमरेशन का क्या मतलब होता है। तो यह ऐसी घटना या ऐसा फेनोमेनन है जब बहुत सारी फर्म्स, बहुत सारी इंडस्ट्री एक दूसरे के क्लोज होके, एक दूसरे के साथ होके काम करती है। जैसे कि एग्जांपल हम एक शॉपिंग मॉल ले लेते हैं। एक शॉपिंग मॉल में हमें बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी शॉप्स देखने को मिलती है, जिसमें कुछ शॉप्स होती हैं, कुछ गैलरीज होती हैं, रेस्टोरेंट्स हो गया, bar, parlour, movie theatre and E T C, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। तो एक, एक एग्जांपल है एग्लोमरेशन का, यानी बहुत सारी चीज़ों का समूह। तो यहाँ पे हमने बहुत सारी शॉप्स का, बहुत सारी गैलरीज का समूह मान लिया, तो ये हो गया एग्लोमरेशन। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम एग्लोमरेशन इकोनॉमीज़। एग्लोमरेशन इकोनॉमीज़ क्या होती हैं? तो एग्लोमरे-, एग्लोमरेशन इकोनॉमीज़ रेफ़र करती है कि जो फर्म्स हैं या जो इंडस्ट्री हैं और जो लोग हैं, लोग मतलब पॉपुलेशन, जब वो एक दूसरे के क्लोज आते हैं तो जो उनको एडवांटेज होते हैं, जो उनको बेनिफिट्स होते हैं, उसको बोलते हैं एग्लोमरेशन इकोनॉमीज़। तो इसमें फर्म्स जो होती है, इंडस्ट्री होती है, सेम सेक्टर की हो सकती है। जैसे कि हम मान लेते हैं IT sector, the, uh, cluster of IT sector, या फिर क्लस्टर ऑफ डिफरेंट फर्म्स, उसमें बहुत सारे इंडस्ट्री मिक्स भी हो सकती है, तो उसको बोलते हैं हम एग्लोमरेशन इकोनॉमीज़।
सो नेक्स्ट है why does agglomeration occurs. Agglomeration होता क्यों है? Agglomeration का रीज़न या कारण ये है कि जैसे लार्जर सिटीज़ हो गई है, वहाँ पे क्या होता है, जो इंडस्ट्री होती है वो सेम इनपुट में मैक्सिमम आउटपुट ले सकती है। यानी जो इनपुट होता है उनका सेम होता है बट आउटपुट ज़्यादा होता है, तो उसमें क्या होता है, कंपनीज़ को बेनिफिट ज़्यादा होता है और जो लोग उसमें काम कर रहे हैं उनको भी बेनिफिट होता है। तो इसके कारण ही agglomeration होता है। That means जो प्रोडक्शन होता है वो क्या होता है, सस्ता हो जाता है और आउटपुट महँगा हो जाता है, क्योंकि उस शहर में ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें चल रही होती है। जैसे अगर कोई शहर है, उसमें अगर कोई मैं इंडस्ट्री लगाता हूँ या कोई बंदा इंडस्ट्री लगाता है, तो उसमें क्या होता है, उस शहर में उसको जो ट्रांसपोर्टेशन हो गया, लेबर हो गया या बाकी जो लोकल सपोर्ट होता है वो मिल जाता है ऑलरेडी, तो उसको सस्ता पड़ जाता है। तो इसीलिए agglomeration होता है। तो बात करते हैं टाइप ऑफ agglomeration की, कि एग्लोमरेशन इकोनॉमीज़ कितने टाइप की होती है। Agglomeration इकोनॉमीज़ दो टाइप की होती है। Number one localisation economies, number two urbanization economies. तो बात करते हैं लोकलाइज, लोकलाइजेशन इकोनॉमीज़ की। लोकलाइजेशन इकोनॉमीज़ क्या होती है? Agglomeration ऑफ फर्म्स और industry in a particular area और regions is driven by several factors. Means एक जगह पे फैक्ट्रियों का जो जमावड़ा है या फर्म्स का जो जमावड़ा है वो बहुत सारे कारणों से हो सकता है। बट जब बात करते हैं हम लोकलाइजेशन की, तो उसमें जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है वो होता है उस जगह का ज्योग्राफिकल एडवांटेज। यानी अगर किसी जगह पे फर्म्स का क्लस्टर हो रहा है या बहुत सारी इंडस्ट्री लग रही है, तो मेनली क्या है, वहाँ का जो ज्योग्राफिकल एडवांटेज है। फॉर एग्जांपल, जैसे हम बात करते हैं एक वाइन फैक्ट्री की या जूस फैक्ट्री की, तो वाइन फैक्ट्री हम कहाँ पे लगाएँगे, कहाँ पे सेटअप करेंगे, जहाँ पे ग्रेप्स ज़्यादा पैदा होते हों या ग्रेप्स इजीली प्रोडक्ट की जा सके या पैदा किए जा सके, तो मैं वहाँ पे वाइन फैक्ट्री लगाऊँगा। तो वहाँ पे वाइन फैक्ट्री का क्या होगा, क्लस्टर होगा। सेम एज जूस फैक्ट्री। कुछ केसेस ऐसे होते हैं जहाँ पे ज्योग्राफिकल एडवांटेज ना लेके कुछ और चीज़ों का एडवांटेज लिया जाता है। It may be वहाँ का पॉपुलेशन, it may be वहाँ की सिटीज़, रोड और एजुकेशनल चीज़, जैसे IT hub. जब हम IT hub की बात करते हैं, जैसे हमारा बेंगलोर हो गया या सिलिकॉन वैली हो गया, तो वहाँ पे जब हम बात करते हैं एक IT hub की, तो वहाँ पे बहुत सारी अदर फैक्टर्स देखे जाते हैं। तो ये है आपका लोकलाइजेशन इकोनॉमीज़। Urbanization इकोनॉमीज़, तो अर्बनाइजेशन इकोनॉमीज़ भी सेम ही है, the cluster of firms, but इसमें क्या होता है कि जो क्लस्टर ऑफ फर्म्स है या जो इंडस्ट्री है, उनका जो समूह है, उनका जो ग्रुप है, वो क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्रीज हो सकती हैं। उसमें IT हो सकता है, अदर कोई हो सकता है, मैन्युफैक्चरिंग हो सकती है, क्लोथ हो सकते हैं, या फिर जो भी बहुत सारी इंडस्ट्री है, कुछ भी हो सकती हैं।
तो उसका रीज़न क्या होता है कि जो उनको इंडस्ट्रीज़ को जो एडवांटेज मिलता है वो क्या करता है, शहर के द्वारा मिलता है, या फिर उस शहर का जो गवर्नमेंट है वो उनको वो चीज़ें प्रोवाइड करा रही है या ऑफ़र कर रही है। तो उसके, उसको बोलते हैं हम अर्बनाइजेशन इकोनॉमीज़। जैसे कुछ टाइम पहले फॉर एग्जांपल आपने सुना होगा कि टाटा का कोई प्लांट वहाँ पे लग रहा है, मारुति का प्लांट वहाँ पे लग रहा है, ऐसी जगह पे, तो वो क्या है, वहाँ वो सिटियाँ उनको ऑफ़र कर रही है कि भाई वहाँ पे ये आपको ये सब चीज़ें मिल सकती है। तो उसका रीज़न क्या है कि वहाँ पे हमें बेटर जॉब मिलती है, वहाँ का सोशल एंड सिविक इंगेजमेंट ज़्यादा होता है, डेवलपमेंट और ज़्यादा होता है, क्योंकि गवर्नमेंट क्या करती है वहाँ पे जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनको ऑफ़र करती है, चाहे लैंड हो चाहे वो और अदर रिसोर्सेस हो, जो भी उनको चाहिए। तो हमारी गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट हो सकती है, it may be central government हो सकती है, जो उनको ऑफर कर रही कि भाई आप अगर यहाँ पे इंडस्ट्री लगाते हो तो आपको ये चीज़ें मिल सकती हैं। उसको बोलते हैं हम urbanisation, means cluster of different different firms और डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्री। जैसे आपका फॉर एग्जांपल हम ले लेते हैं नोएडा। नोएडा क्या है आज की डेट में अर्बनाइजेशन इकोनॉमीज़ में आ चुका है। लास्ट में हम पढ़ते हैं एडवांटेजेस ऑफ agglomeration, कि हमें क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो agglomeration k faayde क्या हैं कि सबसे ज़्यादा आपको लार्ज सप्लाई ऑफ वर्कर्स, आपको क्योंकि पॉपुलेशन है तो आपको ज़्यादा वर्कर चाहिए होते हैं। लो ट्रांसपोर्ट कॉस्ट, जो कॉस्ट होती है वहाँ पे जो इंडस्ट्री खड़ी होती है उनकी कॉस्ट कम होती है। लोकल मार्केट अवेलेबल होते हैं तो जो भी चीज़ें चाहिए होती है लोकल मार्केट से मिल जाती है। पॉपुलेशन जितनी भी उनको जॉब्स मिल जाती है। और डेवलपमेंट, जाहिर सी बात है लोकेलिटी जो भी वहाँ की होगी वहाँ का डेवलपमेंट होता है, चाहे वो रोड से लेकर बाकी सारी चीज़ों का हो। उसके बाद है डिसएडवांटेजेस। डिसएडवांटेज में क्या है, सबसे पहले जब इंडस्ट्री, जैसे आपको पता है कि जहाँ पे बहुत सारे इंडस्ट्री या बहुत सारी फर्म्स होती है तो सबसे पहला इन्वायरमेंटल प्रेशर होता है। इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंटल प्रेशर से हमारा मतलब है पॉल्यूशन से, चाहे वो किसी भी प्रकार का पॉल्यूशन हो, it may be sound pollution, it may be air pollution, जो भी जितने भी टाइप के हमारे पॉल्यूशन है, वाटर पॉल्यूशन, लैंड पॉल्यूशन, सारे पॉल्यूशन होते ही होते हैं। उसके बाद सेकंड है लैंड प्राइजेस। आप सभी लोग जानते हैं जहाँ जहाँ पे इंडस्ट्री या फर्म्स खड़ी होती रहती है वहाँ पे लैंड प्राइजेस बढ़ जाती है। जैसे अभी हमने एग्जांपल दिया था नोएडा का, गुड़गांव, गुड़गांव आपके सामने है, ये सब क्या है जहाँ पे लैंड प्राइजेस बहुत ज़्यादा बढ़ती है। उसके बाद क्योंकि बहुत सारे लोग, बहुत सारी इंडस्ट्रियाज खड़ी होती हैं, पॉपुलेशन बढ़ती है, एक पॉपुलेशन ब्रस्ट सा आ जाता है, तो वहाँ पे करप्शन नॉर्मल सी बात है बढ़ता है। हाई कॉम्पिटिटिव प्रेशर, जब लोग ज़्यादा होंगे तो कंपटीशन ज़्यादा होगा, दैट मीन्स वर्कर ज़्यादा हैं तो कंपटीशन भी ज़्यादा होता है। उसके बाद ट्रैफिक प्रॉब्लम्स, क्योंकि पॉपुलेशन ज़्यादा है तो ट्रैफिक प्रॉब्लम होगी होगी। और इन द लास्ट कि जब पॉपुलेशन ज़्यादा होती है तो क्राइम भी बढ़ता है। तो ये सब डिसएडवांटेज है agglomeration के। सो, आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। Thank you.